जमुजीले के काकन पंचायती में 20 वर्सों से बिजली की सुविदा नहीं है। काकन पंचायती के काकन गाउं में बिजली के खंबे हैं, उस पे तार लगा हुआ है। लेकिन 20 वर्स पहले ट्रास्फरमा जल गया था और आज तक वहां ट्रास्फरमा दूसरा नहीं लगाया गया है। हमारे यहां पहले बीज भी स्विधा थी लेकिन ट्रास्फरमा जल जाने के कारण से अभी तक नहीं आया है। बहुत परिशानी होता है, अंधेरा में चलने पड़ते हैं, अंधेरा फ़रन से लोग बच्चा-बच्चा का बिच्छा काड़ लेता है, साप काड़ी है एक बार, जो कि मर गया दिखाते दिखाते, ले जाते लेते ड़क्टर के पास गया तातर मर गया, और हम लोग का बाल पच्चार-पांच अर लगबल गाउं को बच्ती है, एक लड़की जो गुंजा कुमाली थी, उन्होंने रात में दिपक जला कर पढ़ाई कर रही थी, पढ़ाई कर दोरान उनके सामने अंधेरी रात में एक बिच्छा कर उनको काट लिया, बिच्छा काट लेने के बाद उनका इलाज के लिए जमूजिला से पटना तक का इलाज कराया गया, लेकिन इलाज के दोरान है उनका मिर्तु हो गया, बिच्छा काट लोल के बुतरू किया, खतम हो गले है, कि अतना बड़ा बुतरू ले हैं, बाराइस साल के ले, उस गाउं के बच्चे को पढ़ने लि करने के लिए जो जो पंप कंजमर बनता है, उसके लिए एक फिर का जो लैन हम लोग चल आते हैं वो भी नहीं हो पता है, हमारे हैं बीली की पाम से चलाते हैं, जाते हैं, खेती करते, गढमी से पितासा रहते हैं पंका के सभीदा, लेन रहेगा तो लो पंका भी ली सब ठकते हैं हम लोग को हमारे इमिल्सी साहब जो अभी बर्तमान में संजय सिंग पर साथ अपने गाउं में रोड़ बस निकल वा दिए लेकिन हम लोग के यहां बिजली के सुभीदा दे दिए अइसा दिया स्वार्थी इमिल्सी साहब है मैं चाहता हूँ कि काकन गाउं में बिजली कित्रस फर्मा लगाया जाए ताकि उहां के बच्चों के जिन्दगी में रोशनी हो सके और वे पढ़ाई आसानी से पूरा कर सके इसके लिए वीडियो देखने वाले सारे साथियों से अनुरोध है कि बिली विहा के स्कूर्टिव कनहियत जी का मुबाईल लंबर 77-63-84-45 पर कॉल कर दबाब बनाए और इस समस्य को दूर करने में हमारा मदद करे मैं सोपासवान रामकाकन जिला जमूई बिहाद से इंडियान हटते लिए